Hi guys, welcome my channel Asha Saxena. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं in long and heavy hair में लेग वैक्सिंग का काम। और ये लेग वैक्सिंग आप till to end video watch करिए। जैसा कि आप देख रहे हैं ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, लॉन्ग हेयर भी हैं, तो इसमें हमको किस तरह से करना चाहिए। सबसे पहले देखिए हम इस तरह से टेलकम पाउडर लगाएंगे जिससे कि स्किन से हेयर जो चिपके हुए हैं वो अलग हो जाएं और हमारा वैक्सिंग का काम प्रॉपर वे में हो सके। करने का तरीका देखिए, आज हम नॉर्मल वैक्स से ही लेग वैक्सिंग करके बताएंगे क्योंकि क्लाइमेट अब सर्दी का हो गया है, सर्दी पड़ने लगी है, तो उसमें इस वैक्स को करने में कोई दिक्कत नहीं है। और ये लेग वैक्सिंग नॉर्मल वैक्स से ही करेंगे। वैक्स हीटर में इसको गुनगुना किया है और पतली लेयर इस तरह से पैर पर अप्लाई की। ये देखिए, ये हम स्ट्रिप को डायरेक्शन के अकॉर्डिंग स्ट्रेच करेंगे क्योंकि हेयर का डायरेक्शन किसी भी तरह का हो, वैक्स हम अप्लाई बिल्कुल प्लेन लगाएं, लेकिन जब स्ट्रिप को हम प्रेस करेंगे तो उसको डायरेक्शन का पूरा ध्यान रखते हुए रिवर्स डायरेक्शन के हिसाब से स्ट्रिप को खींचेंगे। ये देखिए, टैनिंग बिल्कुल हटती है नॉर्मल वैक्स से भी, क्योंकि जब हेयर स्किन से अलग हो जाते हैं, ब्लैक हेयर होते हैं या ब्राउन होते हैं, तो जब वो स्किन से अलग होते हैं तो नेचुरल वे में स्किन एकदम ग्लो करने लगती है और बहुत ही नीट एंड क्लीन लगता है, खुद को भी फीलिंग अच्छी होती है। तो लेग वैक्सिंग अगर हेयर हैं तो हमेशा मंथ में एक बार करवा लेनी चाहिए। इससे स्किन बिल्कुल नीट रहती है, किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, किसी तरह की कोई इन्फेक्शन नहीं होता है। ये देखिए, करने का तरीका आप till to end video watch करिए और बिल्कुल आपको समझ में आएगा। जो मेरे बिगनर्स हैं, जो मेरे स्टूडेंट हमारा वीडियो देख रहे हैं, उनके लिए विशेष तौर से हम कहना चाहेंगे कि आप प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए। और अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, जिससे कि नोटिफिकेशन हमारे वीडियो के आपके पास पहुंच सकें और आप हमारे वीडियो का सबसे पहले लाभ उठा सकें। ये देखिए, इस तरह से स्ट्रेच स्किन को एक हाथ से करेंगे और फिर पतली लेयर लगाकर स्ट्रिप को प्रेस करते हुए रिवर्स डायरेक्शन में खींचेंगे। इसकी ये डेफिनेशन है वैक्सिंग की, और जो हम कई बार आपको समझा चुके हैं कि हैवी हेयर हैं। कुछ हमारे स्टूडेंट के कमेंट्स आए कि वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग हेयर होते हैं तो डर लगता है। कई बार क्या होता है, क्लाइंट भी इस तरह से सोचता है कि मेरे लॉन्ग हेयर हो गए हैं तो पेन भी ज़्यादा होगा। नेचुरली पेन थोड़ा होता है क्योंकि जब लॉन्ग हेयर खिंचेंगे, स्किन से अलग होएंगे तो वो पेन होगा। लेकिन अगर हमारा हाथ स्मूथ है, हमारा हाथ सॉफ्ट है, हमारा करने का तरीका सही है, तो पेन बिल्कुल मामूली सा रह जाता है, इतना पेन नहीं होता है। ये देखिए, अब ये पैर पर हम कर रहे हैं, इधर कोई हेयर नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ करेंगे क्योंकि यहाँ टैनिंग होती है, वो हट जाती है। दूसरा, फिंगर पर कुछ लोगों के छोटे-छोटे हेयर होते हैं, वो भी रिमूव हो जाते हैं। ये देखिए, बहुत जल्दी ही एक लेग वैक्सिंग का काम कंप्लीट होने जा रहा है। अब घुटने के पोर्शन पर हम करेंगे, वो देखिएगा आप, वहाँ भी हेयर नहीं होते हैं, लेकिन टैनिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो फिर इसको वैक्स करने से काफ़ी टैनिंग हट जाती है और स्किन हमारी फेयर हो जाती है। बैक एरिया पर देखिए, करने का तरीका देखिए आप, हमने क्लाइंट को खड़ा नहीं कराया और उसको बैठे-बैठे ही टर्न कराया है, जिससे कि बैक एरिया पर अच्छे से वैक्सिंग हो। कोई क्लाइंट को खड़ा करने की ज़रूरत नहीं है, फुल लेग वैक्सिंग आप बिल्कुल बैठाए हुए करिए, हम इसी तरह से करते हैं। कुछ लोग क्लाइंट को खड़ा करते हैं, फिर बैक एरिया से लेते हैं, ऐसे ही क्लाइंट थोड़ा इरिटेट होता है, बार-बार बैठो फिर बार-बार खड़े हो। इसलिए देखिए, आपने देखा कि एक ही पोजीशन में क्लाइंट बैठने के बाद सारे वैक्सीन का काम अच्छे से हुआ है। और ये घुटनों पर देखिए, यहाँ हेयर नहीं है, फिर भी हमने यहाँ वैक्स लगाकर इस तरह से वैक्सिंग की। और घुटने का पोर्शन जो थोड़ा सा ब्लैक नज़र आ रहा था वो काफ़ी फेयर दिखाई दे रहा है, जैसा कि आप भी देख रहे होंगे। ये लेग वैक्सिंग का काम देखिए बहुत ही जल्दी हो गया। और अब हम यहाँ वॉश कर रहे हैं। नॉर्मल पानी लिया है, इसमें हम डिटॉल ज़रूर डालते हैं, जिससे कि कई बार क्या होता है कि किसी के इन्फेक्शन हो जाता है खुजाने से, तो डिटॉल डालने से एंटीबायोटिक है ये, तो बिल्कुल कोई किसी तरह का डर नहीं रहता है। और डिस्पोजेबल हम नैपकिन यूज़ करते हैं, उससे वॉश किया है। और अब देखिए हम मॉइस्चराइज़ करेंगे, या तो हम टोनिंग कर सकते हैं, गर्मी का टाइम है तो आइस क्यूब भी लगा सकते हैं। दोनों लेग में देखिए आप, एक लेग वैक्स किए हुए, एक नहीं, तो दोनों में कितना अंतर आ गया। नेचुरली वो फेयर कलर दिख रहा है स्किन का। और इसका अब हम वैक्स कर रहे हैं सेकंड वाले लेग का। आप देख रहे हैं डायरेक्शन देखिए आप, बिल्कुल आड़े हेयर हैं, लेकिन हम वैक्स देखिए आपको ये लगाकर बता रहे हैं, हम आड़े वैक्स को भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कुछ हमारे स्टूडेंट्स को थोड़ी प्रॉब्लम होती है, तो उनके लिए हम बता रहे हैं कि आप वैक्स बिल्कुल सीधा लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन स्ट्रिप को जब आप प्रेस करें तो वो तिरछी स्ट्रिप होनी चाहिए डायरेक्शन के अकॉर्डिंग। ये देखिए आप, कितने हेयर बिल्कुल टूटेंगे नहीं, सारे हेयर रिमूव होंगे। वो इसलिए कि डायरेक्शन का अगर हमने ध्यान रखा है तो प्रॉपर वे में वैक्सिंग का काम अच्छे से होगा। वैक्सिंग के बाद में एक चीज़ और हम कहना चाह रहे हैं, हमारे कुछ फ्रेंड्स कहते हैं कि अगर हम ऐसे ही छोड़ दें, नहीं, हमको कोई भी स्किन से अगर जड़ से कोई हेयर निकलता है तो वहाँ मॉइस्चराइज ज़रूर करना चाहिए या टोनिंग करनी चाहिए, चाहे थ्रेडिंग का काम हो, चाहे वैक्सिंग का काम हो, तो ये काम हमको आवश्यक रूप से करना चाहिए, जिससे कि पोर्स जो खुले हैं, हेयर रिमूव हुए हैं जो, वो पोर्स बिल्कुल बंद हो जाएं और किसी तरह का इन्फेक्शन ना हो। अब देखिए सेकंड लेग भी बहुत जल्दी हो जाएगा। इस तरह से हम पतली लेयर लें। ये देखिए स्टेप को हमने आड़ा लिया है क्योंकि हेयर डायरेक्शन कुछ इसी तरह का है, तो उसके डायरेक्शन के अकॉर्डिंग स्ट्रिप को प्रेस किया और रिवर्स डायरेक्शन में हमने स्ट्रिप को खींचा है। बहुत ही आसानी के साथ में लेग वैक्सिंग हो जाएगी और आप देखेंगे कि दोनों लेग जब दोनों एक साथ दिखाएंगे तो कितना अंतर आ गया। वैक्सिंग से पहले का पोर्शन आप देख रहे हैं अभी जो हम कर रहे हैं, कितने लॉन्ग हेयर हैं और ग्रोथ भी थोड़ी आड़ी तिरछी है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम स्टेप को बिल्कुल ध्यान से लगाएंगे। फ्रेंड्स, आपको दिवाली का ये पर्व बहुत बहुत मुबारक हो और हमारी ढेर सारी शुभकामनाएं और विश्वास है ये दीपक एक रोशनी की तरह जो हम प्रकाशित करते हैं हमको, उसी तरह आपके जीवन में भी इसी तरह की रोशनी आए और ये हर्षोल्लास के साथ में आपकी दीपमाला की तरह जीवन में जो प्रोग्रेस हो वो आप करें। और हम यही अपेक्षा करते हैं कि अपन सब मिलकर एक उन्नति के ओर अग्रसर हों। और ये दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं मेरे सभी व्यूज़र को, मेरे सभी फ्रेंड्स को और ढेर सारी शुभकामनाएं। बहुत बहुत मुबारक हो आपको दिवाली। और इसी तरह हर साल हम दिवाली मनाते रहें, ईश्वर से यही कामना है। आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और खूब खुशियां मनाएं। आपके जीवन में भी दीपों की तरह रोशनी हो, हम यही चाहते हैं। आपकी प्रोग्रेस, आपकी खुशी हमारी खुशी है, क्योंकि जब हम आपस में जुड़े हुए हैं, एक लिंक जो बना हुआ है अपने यूट्यूब के ज़रिए, तो बहुत ही अच्छा लगता है आप लोगों के साथ मिलकर। और विश्वास है आपको ये दीपावली का पर्व, हमारी ढेर सारी शुभकामनाएं जो हमने आपके लिए प्रेषित की है, आपको बिल्कुल मंजूर रहेंगी। और इसके साथ ही देखिए हम आगे वाले वीडियो में फिर मिलते हैं बहुत जल्दी ही।
और फिर आप अपने कमेंट्स द्वारा ज़रूर बताइएगा कि आपकी चॉइस क्या है और किस तरह का न्यू वीडियो हम दोबारा से अपलोड करें। फ्रेंड्स, कई बार आपकी डिमांड होती है कि फेस दिखाइए अंडर आर्म्स के साथ में, लेकिन हम ये आपसे रिक्वेस्ट करना चाह रहे हैं कि सारे क्लाइंट फेस नहीं दिखाना चाहते हैं। कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है तो हम उनके ऊपर प्रेशर नहीं डाल सकते हैं, आप खुद समझते हैं। कोई बात नहीं, आप काम देखिए, काम को देखकर कुछ सीखने की कोशिश करिए, हम आपसे यही रिक्वेस्ट करेंगे। अगर कोई तैयार हो जाता है तो बिल्कुल हम फेस दिखाते हैं, देखा है आपने, और इसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं कि हर एक कोई तैयार नहीं होता कि फेस वो यूट्यूब पर आए उनका। फ्रेंड्स देखिए, ये सेकंड लेग भी बहुत आसानी के साथ में हो गया और अब हम वॉश कर रहे हैं लेग को। इसके बाद मॉइस्चराइज़ करेंगे या फिर टोनिंग कर सकते हैं आप। यहाँ हमने मॉइस्चराइज़र लगाया है। विश्वास है आपको हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और अगर थोड़ा भी पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं बहुत जल्दी, तब तक के लिए विदा लेते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।